इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सर्च क्या होती है, सर्च क्यों इंपॉर्टन है और डिजिनल मार्केटिंग में इसका क्या रोल है इसको सवालों के जवाब चाहिए उसको नई चीजें दर्यास करनी है, उसको खोजनी है यह सारी चीजें इनसान की फित्रत में शामिल है और सर्च भी एक तरह से इनसान की फित्रत में ही उसका शुमार होता है अब तक के मशूर साइंटीज अलबर्ट आइंस्टेन का यह कहना है कि मतलब यह कि आइंस्टेन के मताबिक ना तो वो बहुत ज़्यादा चलाक थे ना ही उनका उनका कुछ खास गिफ्ट था वो बस बहुत बहुत ज़्यादा क्यूरियस है और जिसकी वज़े से आज उन्होंने जितनी भी अज़ादात की वो हम सब को आज भी बेनेफिट देती है और इंसानियत उनको हमेशा ज़ाद रखती है उनकी एफ़र्ट की वज़े से लेकिन हमारा टॉपिक यह है कि हमने जो बात करनी है वो सर्च है और सर्च बेसिकली डिपेंड करती है इन्फरमेशन के ओपर वक्त के साथ साथ जिस तरह से in science जिदत इक्तियार करती जा रही है सारी की सारी information जो है वो digital पे move होती जा रही है आपकी mobile devices, आपकी computer और आपकी बाकी सारी शीज़ें जो है उन सब पे जो आप connected रहते हैं वो data produce करते हैं data produce करने में आप for example email create करते हैं आप status update करते हैं, आप search करते हैं, यह सब चीजे data points कहलाती हैं और यह data पहना कहीं, किसी data base में record हो रहाता है एक अंदाजे के मताबिक, इनसान जितने भी इस वक्त दुनिया में इनसान है वो अभी तक मुकमल तोर पे internet से connected नहीं हो सके हैं लेकिन 2014 में तकरीबन 40% और 40% से ज़्यादा लोग इंटरनेट से connected थे, जो के बढ़ के 2021 में तकरीबन 50% से ज़्यादा इनसान अबादी जो है दुनिया की वो इंटरनेट से connected हो गी यह बहुत बड़ी अबादी है और यह बहुत बड़ी फिगर है इसको हम शायद comprehend ना कर सकें लेकिन अगर इसको digital world में बात करें तो यह तकरीबन डेटा प्रेडियूस के जो होगा वो almost अब जो इनसान है वो तकरीबन बाकी इतने भी sources हैं उन सब के मकाबले में इनसान तक लिए बिग डेटा साइंस की जो नहीं जो information जो technologies आ रही हैं यह इसलिए जरूरी है कि इतने बड़े डेटा को किस तरह से index करना है किस तरह से इसको extract करना है लोगों को right information कैसे पहुंचानी है और यह जो सारी चीज़े हैं यह इसके लिए इस मकसब के लिए बहुत सारी search engines आ आए और उनने बहुत सारी इज़ादात की लेकिन ultimately यह हुआ कि उनमेंसे कुछ रिन किये कुछ lose कर गए कुछ लोग कुछ search engines आज exist नहीं करते हैं कुछ merge हो गये हैं कुछ का नाम चेंज हो गया है कुछ की technology चेंज हो गी हैं इन सब search engines में जैसे कि आप देख सकते हैं आपको performance इसकी जो algorithms हैं उसके मताबिक दुनिया में सबसे ज़दा फेवरिट search engine गूगल consider किया जाता है हमारा topic जो mostly है वो हम search पे बात करेंगे कि हमने search की आहिमित क्या है तो हमें यह understand करना है कि digital marketing के अंदर SEO का role इतना important की हूँ है जब हम SEO की बात करते हैं तो हम उसमें तीन नहीं नहीं है कि search engine optimization में search का क्या role है फिर search engine का क्या role है और फिर search engine के साथ जो optimization का word है यह तीन चीज़ों की अहमियत बहुत जरूरी है तो search जो सबसे important चीज़ है कि search क्या है तो search basically दो तीन चीज़ों में help करती है search आपको क्या बताती है कि जब कोई इनसान कोई चीज़ सर्च करता है उसमें उसकी दो तीन वजुहात हो सकती है for example उसको या तो किसी चीज़ की जरूरत है जिसको needs कह सकते हैं English में या उनको किसी चीज़ की चाहत है या want है अगर वो किसी चीज़ को धूनना चाह रहे है या उनको किसी चीज़ की जरूरत अशिज़ जरूरत है emergency है या नहीं है ये सारी शीज़ें सर्च की बिना पे होती हैं अब ये सारी शीज़ें उनको intent कहलाती है ये जो मकसद है बेसिकली सर्च का ये intent कहलाता है intent से मुराद क्या है intent से मुराद नियत या मकसद अगर आप को डॉक्टर की जरूरत है तो आप गूगल पे जाएंगे और आप जाके डॉक्टर सर्च करेंगे या क्लिनिक सर्च करेंगे या हॉस्पिटल सर्च करेंगे तो अगर आप हॉस्पिटल चला रहे हैं और कोई बंदा क्लेनिक जिए डॉक्टर सरच कर रहा है तो आपको समझ आ रही है कि यह जो डॉक्टर सरच कर रहा है यह हमारा डायर्ट आउडियन्स हो सकती है और इसको अगर हमारी इंफरमिशन मिल जाए तो यह चल के हमारे पास काला इस М jojी जाए लाइढ़ के लिए और डॉक्टर से बाद कर सकता है अगर इसका आपको भूक लगी है तो आप जाकर सरच करेंगे कि रेसिपी क्या हैं a अगर आपको रेसिपी अ फिर चाईनीज ना है या आपको कॉझनिटर रेस्टोरण चाहिए आव हो सरच करेंगे और आपको Google results दिखाएगा या कोई भी search engine जिस पर आप search कर रहे हैं वो आपको उसके against results दिखाएगा और आपको right information जब उसके आपको मिल जाएगी आप उसको consume करेंगे इन दोनों examples के अंदर जो important चीज़ है वो है intent के search करने का मकसद क्या था आपको भूक लगी तो आपने restaurant search किया आपको बिमारी का पना चला या आपको doctor की ज़रूरत पढ़ी तो आपने information का search किया इसी तरह से अगर आप for example कोई नया mobile search करते हैं या उसके features या उसकी prices search करते हैं आपको किसी mobile लेने का शोक हुआ या आपको ज़रूरत थी तो आपने उसके बारे में information एक्स्टेट की है यह जो intent या मकसद है basically यह बहुत important है marketing के अंदर इस intent को marketers जो हैं वो information के तोर पर इस्तमाल करते हुएं अपनी marketing campaigns इसके ओपर drive करते हैं वो marketing campaigns क्या करती हैं वो कोशिश यह करते हैं कि आप अपनी information को लोगों की needs या wants के ताहर ढाल लें ताके जो लोग search करें आप उनको वो ही provide करें so कैसा होगा कि अगर आपको पहले से ही यह बता दिया जाए कि अगर आपने को डिजिटल पर business खोलना है तो आपको जो लोग search यह कर रहे हैं तो आप exactly यही provide करते हैं क्योंकि इसकी demand है बहुत सारे businesses को offline में offline world में यह सहुलत मुएसर नहीं है आप दुकान खोलते हैं आपको wait करना पड़ सा है कोई चल के आएगा अंदर दुकान के तो आप उसको sell करेंगे लेकिन digital में आपके पास यह सहुलत मुझूद है कि आप जान सकते हैं कि किस तरह से search काम करती है और इस search के तहट कौन आप उसको information कैसे डाल सकते हैं और उसको कैसे utilize कर सकते हैं किसी भी information website पे जो information के channels हैं वो तीन चार channels में divided हैं जब लोग आपको search करते हैं उसमें mostly जो चार बड़े channels हैं उनमें search, social, referral या direct जो चार channels हैं जो किसी website में भी आपको help करते हैं जहां से आपको traffic आती है अब channels understand करना बहुत जरूरी है कि ये channel में सबसे बड़ा channel जो है वो search होना चाहिए अगर आपकी traffic search से आ रही है तो वो आपको बड़ी qualified traffic खेलाएगी क्योंकि आपकी traffic आपको धूंड के आ रही है जिनको धूंड के जो आ रही है या तो उनको कोई जरूरत है या तो उनको कोई चाहत है अगर आप अपने business को उनकी जरूरत या उनकी चाहत के मताबक धाल लें आप उनकी needs और wants को पूरा करना शुरू कर दें तो आपके लिए बड़ा बहुत मुआके होंगे कि आप उनको convert कर लें उसने अपने दोस्तों से connect करने के लिए login किया या उसने अपनी photo update करने के लिए login किया या उसने status update करने के लिए login किया वो intent मजूद नहीं है वो intent आपको search में मिलेगी और इसलिए search बहुत एहमियत की हामिल है किसी भी website में अगर आप चैनल वाइस ट्राफिक वाइस देखें तो सबसे बड़ा रोल जो है वो organic search का होता है अगर आपकी website में organic search से traffic नहीं आ रही तो आप loose कर रहे हैं और इसलिए हम कोशिश ये करते हैं कि हम search को understand करें search को ये समझें कि किस तरह से digital marketing में इसकी एहमियत है और हम किस तरह से इसको utilize कर सकते हैं अपनी marketing campaigns के अंदर इसके साथ ही हमें ये भी understand करना है कि बाकी challenges कौन से मजूद हैं लेकिन ये बहुत एहमियत की बात है कि अगर आपको search नहीं पता तो digital marketing overall as a strategy आपके strategy flop हो सकती है या आप miss कर जाएंगे कि जो आपको एक इतना important factor इतना important पहलू जिसमें आपको ये पतार चल जाए कि लोग क्या चाहते हैं और आप क्या दे रहे हैं अगर total difference है तो आप lose करेंगे जो बिलकुल exactly needs और wants के मताबिक लोगों की information दे देगा वो win कर जाएगा